नमस्ते, मैं सोमा पाठक, आप सबकी वेल विशर, आप सबको होलिका दहन और आने वाले होली के पर्व के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं देती हूँ। आज हम जानेंगे चांदनी हमारे जीवन में चार चांद कैसे लगा सकती है। रोमांटिकली तो आप लोगों को पता ही है कि हम आ, हर व्यक्ति चांदनी को रोमांटिक रोमांटिक वे में देखता है, उसको आ, कल्पना, कवि तो कल्पना करते हैं कविता लिखने में, पर इसको हम चांदनी को हम अपने जीवन में किस तरह से हमारे जीवन के आ, हर एक प्रॉब्लम को दूर करने के लिए हम यूज़ कर सकते हैं पॉजिटिव वे में। तो सबसे पहले एक कांच का बॉटल लीजिए। कांच का बॉटल होने से सबसे अच्छा होता है। कांच का बॉटल हो या कांच का बोल भी आप ले सकते हैं, कोई भी बड़ा छोटा इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, पर कांच का हो तो बहुत अच्छा होगा। अब कांच के किसी वेसल में आप आ, पानी रखिए, पीने वाला पानी, और उसको चांदनी में रख दीजिए रात भर। जब तक चांदनी रहेगी तब तक आप चांदनी के चांदनी में पानी को रख दीजिए और उसके ऊपर एक हल्का सा पतला सा कपड़ा आप रख सकते हैं ढककर, पानी को ढकने ढकने के लिए, क्योंकि उसमें कीड़े मकोड़े या धूल गिर सकता है। या छन्नी करवा चौथ के टाइम हम जो यूज़ करते हैं उसको भी हम यूज़ कर सकते हैं इसको पानी को ढकने के लिए। पूरी रात जब ये पानी में पेनिट्रेट करेगा चांदनी मूनलाइट, तो ऑटोमेटिकली ये पानी चार्ज्ड हो जाएगा मून की मूनलाइट की पॉजिटिविटी से। और हम सबको पता है कि मून या चांद हमारे मन का कारक होता है। तो सबसे पहले आप जब पानी को रखने वाले हैं चांदनी में, तब आप पानी के बॉटल को अच्छे से पकड़िए, दोनों हाथों से पकड़ के पानी की तरफ देखकर कुछ टाइम और चांद की तरफ देखकर चांद से पहले प्रे कीजिए कि रात भर के लिए ये पानी मैं आपके नीचे रख रही हूँ, इसमें आपका आपकी जो पॉजिटिविटी है इसमें प्रदान कीजिए ताकि ये पानी मेरे जीवन में मेरे विश को पूरा करने में हेल्प करे। अब आप पानी को दोनों हाथों से पकड़िए और पानी के तरफ देख के आपके मन में जो भी विश है, आप जो भी विश पूरा करने के लिए इस पानी को चार्ज कर रहे हैं मूनलाइट में, उसके बारे में आप एफर्मेशंस दीजिए। आप आपका अगर तबीयत ख़राब है या आपके फैमिली मेम्बर्स में किसी का तबीयत ख़राब है जिनके हेल्थ को ठीक करने के लिए आप ये पानी रख रहे हैं, तो आप क्या करेंगे, दोनों हाथों से पानी के बॉटल को या पानी का जो पात्र या वेसल रखा है उसको टच कीजिए दोनों हाथों से ऐसे, और फिर पानी की तरफ देख के, या आप आंख बंद करके भी एफर्मेशंस दे सकते हैं। आप बोलिए कि इस पानी, आज इस चांदनी से, चांदनी के प्रभाव से, चांदनी का जो लाइट और पॉजिटिविटी इस पानी में आने वाला है, इस पानी को पीने के बाद मुझ में वो पॉजिटिविटी आएगी। ये पानी मैं अपने हेल्थ के लिए या अपने फैमिली मेम्बर्स जिनके लिए भी आप यूज़ कर रहे हैं, मतलब ये करना चाह रहे हैं चार्ज, उनके लिए भी कर, कह सकते हैं, या चाहे तो आप ये भी कह सकते हैं, ऑल इन वन कर सकते हैं कि इस बॉटल के पानी को पीकर सभी हमारे फैमिली मेम्बर्स सभी बहुत स्वस्थ रह रहेंगे। स्वस्थ एक्चुअली हम प्रेजेंट टेंस में या पास्ट टेंस में एफर्मेशंस देंगे। तो पानी के बॉटल को या पानी के पात्र को हम दोनों हाथों से पकड़ेंगे, पानी की तरफ देख के या आंखों को बंद करके हम बोलेंगे, ये पानी मूनलाइट में या चांदनी में पॉजिटिवली चार्ज हो, होकर मेरे फैमिली मेम्बर्स के सभी के हेल्थ को बहुत अच्छा रख रही है। इस पानी को पीकर हम सब स्वस्थ रहें, स्वस्थ हैं। इस पानी को पीकर हम हमारे जीवन में खुशहाली आई है। इस पानी को पीकर हमारे जीवन में फिनेंशियल अबंडेंस आया है। हम इस पानी को पीकर हमारे जीवन में सभी का, सभी के साथ रिलेशन बहुत अच्छा हो चुका है। हम सब बहुत अच्छे से मिलजुल कर एक दूसरे को एक दूसरे को समझते हुए हाथों में हाथ डाल के हम एक साथ बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। इस पानी को पीकर मेरी विश फुलफ़िल हो चुकी है, मुझे अच्छा जॉब मिल चुका है। अगर आप स्पेसिफ़िकली, अगर आपको कोई स्पेसिफ़िक जॉब की ज़रूरत है, मतलब आप चाहते हैं तो आप वो भी कह सकते हैं। सपोज़ आपको बैंक में जॉब की ज़रूरत है तो आप इस पानी के बॉटल को टच करके कहिए कि इस पानी को पीकर चांदनी में चार्ज हुआ ये, इस पानी को पीकर मैं, मुझे बैंक में जॉब मिल चुकी है, मैं इसलिए बहुत खुश हूँ और यूनिवर्स आपको धन्यवाद देती हूँ। ऐसे आपके जो भी विशेज़ हैं, या आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो वो भी आप इस पानी की तरफ देखकर या पानी को पकड़ के बोल सकते हैं कि इस पानी को इस पानी को पीकर ये अमृत बन चुका है, ये अमृत को पीकर मेरे सारे विशेस पूरे हो रहे हैं, मेरी, मेरे एग्ज़ाम्स बहुत अच्छे हो रहे हैं, मैंने आ, ये अब पर स्पेसिफिकली जो एग्ज़ाम कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम देने जाने देने वाले हैं उस एग्ज़ाम का नाम से बोल के भी आप कह सकते हैं कि मैंने यूपीएससी क्रैक कर लिया है, और या बोल सकते हैं मैंने नीट क्रैक किया है, thank you. ऐसे आप कुछ देर तक, पाँच मिनट तक एटलीस्ट इस पानी को पकड़ के आप एफर्मेशंस दीजिए और फिर चांद को, चांद की तरफ देखकर आप उनसे आपका प्रेयर कीजिए और कहिए कि इस पानी में आपका, आपकी आशीर्वाद, आपका आशीर्वाद इसमें पानी में प्रदान कीजिए ताकि इस पानी को पीकर हमारे परिवार के सभी बहुत खुश रहें। और फिर एक छलनी से या पतले कपड़े से आप उसको ढक दीजिए ताकि गंदगी ना आए उसमें। और फिर नेक्स्ट डे सूरज उगने से पहले इस पानी को आप रख लें, अपने किचन में स्टोर करके रख सकते हैं, कहीं भी आप रख सकते हैं। इस पानी को रेगुलर बेसिस में आप पी सकते हैं या आपके रेगुलर जो पानी पीते हैं उस पानी के साथ मिक्स करके भी पी सकते हैं। और जब आप ये इस पानी को पिएंगे तो आपने जिस विश फुलफिलमेंट के लिए ये चार्ज किया है उस विश को एक बार बोल के उस पानी की तरफ देख के कुछ देर तक फील कीजिए कि इस पानी को पीकर सच में आपका विश पूरा हो चुका है। और फिर पानी को पीजिए। पानी को पीते पीते आपको फील करना है कि हाँ, मेरा ये विश पूरा हो चुका है और मैं बहुत खुश हूँ। आप ये करके देखिए और इस मूनलाइट में तो आप कर ही सकते हैं, पूर्णिमा में, अगले किसी भी पूर्णिमा में कर सकते हैं। पर याद रखिए, अगर किसी भी फुल मून डे में आ, कोई ग्रहण वगैरह हो तो प्लीज़ मत कीजिएगा इसको। इस वाटर Water Charging प्रोसेस को जिन्हें Reiki आता है, सुबह इस पानी को उठा के जब अंदर रखेंगे तो आप Reiki सेल्फ हीलिंग करने के बाद इस अपने आपको जो जो सिंबल्स मिले हैं उन सिंबल्स को हाथों में ड्रॉ करके, Reiki कॉल करके, Reiki प्रे करके, इस पानी को दोनों हाथों से पकड़ के आप अपना एफर्मेशंस दे सकते हैं और Reiki एनर्जी उसमें फ्लो कर सकते हैं ताकि इसका बेनिफिट, इसका पॉजिटिविटी और ज़्यादा बढ़ जाए। हम एक्चुअली चार्ज ऐसे ही करते हैं Reiki से और बहुत जल्दी विश फुलफिल भी होता है। और वाटर को Reiki के थ्रू चार्ज करने के लिए क्रिस्टल बेसिक सीखना बहुत ज़रूरी होता है। क्रिस्टल बेसिक में जो वायु सिंबल होता है उस सिंबल से ही हम वाटर को या ऑयल को चार्ज कर सकते हैं। आप लोग चाहे तो वो सीख सकते हैं और आपका हर एक विश फुलफिल हो। आज यहीं तक, नमस्ते।